नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
जेएसएससी ने रद्द की बारह परीक्षाएँ। रोजगार की चाह रखने वाले Jharkhand के पढ़े लिखे युवाओं के लिए बुरी खबर है। बता दें, Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग ने पूर्व में घोषित बारह परीक्षाओं को रद्द कर दिया है। इस तरह प्रतियोगिता परीक्षा के जरिए सरकारी नौकरी हासिल करने का सपना देख रहे युवाओं को बड़ा झटका लगा है। इस संबंध में कार्मिक विभाग की ओर से बुधवार को जारी आदेश में कहा गया है कि Jharkhand हाई कोर्ट की ओर से पारित आदेश की वजह से उसने परीक्षा के कार्यक्रम को रद्द किया है। बता दें कि 16 दिसंबर 2022 को एक याचिका सीपीसी नंबर अड़तीस चौरानवे बाई दो हज़ार इक्कीस रमेश हांसदा एवं अन्य बनाम Jharkhand राज्य एवं अन्य तथा संलग्न वाद की सुनवाई करते हुए Jharkhand हाईकोर्ट ने राज्य सरकार की नियोजन नीति को रद्द कर दिया था। इस फैसले के आलोक में कार्मिक प्रशासनिक सुधार तथा राजभाषा विभाग Jharkhand ने 30 जनवरी 2023 को एक पत्र जारी कर कहा है कि निम्नलिखित 12 परीक्षाओं के जरिए जारी विज्ञापन को रद्द किया जाता है। परीक्षा के लिए जारी विज्ञापन की पूरी सूची तैयार है। बजट 2023 में नौकरी, रोजगार, महंगाई पर कोई चर्चा नहीं, cm Hemant. केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन द्वारा बुधवार को केंद्रीय बजट 2023-24 को cm Hemant सोरेन ने पूंजीपतियों को सहूलियत देने वाला बजट बताया है। उन्होंने कहा है कि मैं एक आशावादी व्यक्ति हूं। कोरोना काल के बाद के समय में पेश इस वर्ष के बजट से उनके जैसे करोड़ों आदिवासी, दलित, पिछड़े, किसान, युवा, महिला और मजदूर उम्मीद लगाए हुए थे। उम्मीद था कि स्वास्थ्य, शिक्षा, रोजगार जो कि कोरोना महामारी के समय सबसे ज़्यादा प्रभावित हुए थे, उसको लेकर विशेष प्रबंध किए जाएंगे। हमें उम्मीद थी कि जीएसटी कंपनसेशन के लिए समय बढ़ाया जाएगा, लेकिन आशा के विपरीत शिक्षा, स्वास्थ्य एवं ग्रामीण भारत की जीवन रेखा मनरेगा के बजट में कटौती की गई है। Jharkhand में फरवरी माह में होगी बयालीस सौ शिक्षकों की नियुक्ति। Jharkhand में फरवरी माह में बयालीस सौ शिक्षकों की नियुक्ति होगी। Jharkhand के अस्सी उत्कृष्ट, तीन सौ पच्चीस आदर्श विद्यालय और दो सौ तीन कस्तूरबा गांधी आवासीय विद्यालय में शिक्षकों की नियुक्ति होने वाली है। बता दें कि नियुक्ति एवं पदस्थापना की प्रक्रिया अब तक पूरी कर ली जानी थी, लेकिन सभी जिलों में अभी यह सुनिश्चित नहीं हो सका है। बता दें कि स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने फरवरी माह के अंत तक नियुक्ति प्रक्रिया पूरी करने का निर्देश दिया है। गौरतलब है कि 404 उत्कृष्ट व आदर्श विद्यालय में करीब बत्तीस सौ और कस्तूरबा गांधी बालिका आवासीय विद्यालय में एक हज़ार शिक्षकों की नियुक्ति होगी। वहीं 405 उत्कृष्ट व आदर्श विद्यालयों में अब तक 122 स्कूलों में से अभी खाली पदों की संख्या जिला प्रशासन ने नहीं भेजा है।
धनबाद अग्निकांड मामला में मंत्री बन्ना गुप्ता ने नक्शा पास करने पर लगाई रोक। धनबाद के जोड़ा फाटक स्थित आशीर्वाद टावर अपार्टमेंट में मंगलवार को लगी भीषण आगलगी में चौदह लोगों की मौत हो गई थी। इस मामले को राज्य सरकार ने गंभीरता से लिया है। बुधवार को Jharkhand के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता घटनास्थल पर पहुंचे। घटनास्थल जाकर घटना की जानकारी ली। साथ ही स्वास्थ्य मंत्री ने तत्काल नक्शा पास पर रोक लगाने का निर्देश डीसी को दिया। उन्होंने कहा है कि जब तक मुख्यमंत्री और मुख्य सचिव का आदेश न आ जाए तब तक नक्शा पास का कार्य स्थगित रहेगा। इस दौरान स्वास्थ्य मंत्री ने कहा है कि यहाँ ट्रैफिक और फायर फाइटिंग की व्यवस्था की काफ़ी समस्या है, इसमें सुधार की ज़रूरत है। इस घटना को लेकर मुख्यमंत्री के निर्देश पर मुख्य सचिव बैठक कर रहे हैं। जल्द ही बेहतर सुधार के लिए आवश्यक कदम उठाई जाएगी। रिम्स के निजी सुरक्षा कर्मियों ने किया हमला। रिम्स में होमगार्ड के जवानों को बुधवार से सुरक्षा व्यवस्था की जिम्मेदारी दे दी गई है। इसके साथ ही निजी सुरक्षा कर्मियों को काम से हटा दिया गया है। इस पर बुधवार को निजी सुरक्षा कर्मियों का आक्रोश फूटा पड़ा। उन्होंने रिम्स अधिकारियों पर हमला बोल दिया। बता दें, सुबह करीब नौ बजकर चालीस मिनट पर सत्तर से सौ की संख्या में निजी सुरक्षा कर्मी अधीक्षक के कार्यालय पहुंचे। वहां तैनात जवानों को धकेलते हुए अंदर चैम्बर में प्रवेश कर गए। उस वक्त अधीक्षक चैम्बर में पहुंचे नहीं थे, लेकिन वहां पर उपाधीक्षक थे कर्नल शैलेश त्रिपाठी बैठे हुए थे, जिन पर इन कर्मियों ने हमला बोल दिया। जिसके बाद उपाधीक्षक वहां से जान बचाते हुए चैम्बर के अंदर ही बने गोपनीय कक्ष में अपने आप को अंदर से लॉक कर लिया। इसी बीच इन निजी कर्मियों ने वहां लगे सीसीटीवी कैमरे से लेकर इससे जुड़े उपकरण को भी क्षतिग्रस्त करने की कोशिश की। उपाधीक्षक ने बताया है कि तार काट दिए गए और जान से मारने के इरादे से निजी सुरक्षाकर्मी हमला कर रहे थे। धनबाद अग्निकांड में हाई कोर्ट ने लिया स्वतः संज्ञान। धनबाद के जोड़ा फाटक शक्ति मंदिर रोड स्थित आशीर्वाद अपार्टमेंट में मंगलवार की शाम करीब साढ़े छः बजे आग लग जाने की घटना से लोग डरे हुए हैं। इस अपार्टमेंट में रहने वाले सुबोध लाल की बेटी की शादी थी। उनके घर में हजारीबाग और बोकारो से रिश्तेदार आए हुए थे। आग में जलने और दम घुटने से चौदह लोगों की जान चली गई है। वहीं छत्तीस लोग जख्मी हुए हैं। कुछ का पाटलिपुत्र नर्सिंग होम व कुछ का S N M M C H में इलाज चल रहा है। सभी खतरे से बाहर हैं। बता दें, दस महिलाएं, दो बच्चियां, एक बच्चा और एक बुजुर्ग की मौत हुई है। गौरतलब है कि दूसरी मंजिला के एक फ्लैट में दिया गिरने से भड़की आग ने कहर बरपाया है। मरने वालों में बोकारो के पिट्टू सिंह की पत्नी तीस साल की सविता देवी शामिल हैं। तेईस अप्रैल से होगी बीएड प्रवेश परीक्षा, दस फरवरी से आवेदन। Jharkhand के सरकारी व निजी बीएड संस्थानों में संचालित बीएड पाठ्यक्रम में नामांकन के लिए प्रवेश परीक्षा तेईस अप्रैल को आयोजित की जाएगी। यह परीक्षा Ranchi, धनबाद, जमशेदपुर, बोकारो, dumka एवं पलामू जिला मुख्यालय स्थित विभिन्न परीक्षा केंद्रों पर आयोजित की जाएगी। यह परीक्षा ओएमआर आधारित होगी। Jharkhand राज्य स्थित विश्वविद्यालय से उत्तीर्ण अभ्यर्थियों के लिए कुल सीटों में पचासी प्रतिशत सीटें आरक्षित होगी, जबकि पंद्रह प्रतिशत सीटें खुली रहेंगी।
बता दें, J C E C E B board ने इस परीक्षा को लेकर विस्तृत सूचना जारी कर दी है। इसके तहत इस परीक्षा में शामिल होने के लिए ऑनलाइन आवेदन 10 फरवरी से 10 मार्च तक भरे जाएंगे। ऑनलाइन प्रवेश पत्र पार्षद की वेबसाइट पर परीक्षा से चार दिन पूर्व डाउनलोड किया जा सकेगा। सरस्वती प्रतिमा विसर्जन के दौरान पथराव की जांच एसआईटी करेगी। नारायणपुर के डोकीडीह गांव में मां सरस्वती की प्रतिमा विसर्जन के दौरान एक समुदाय विशेष की ओर से एकत्रित भीड़ के पथराव व मारपीट मामले की जांच की अब एसआईटी टीम करेगी। इस मामले में नारायणपुर थाना की पुलिस ने 80 लोगों को नामजद आरोपित बनाया है। उसके अलावा 400 अज्ञात के खिलाफ मामला दर्ज किया गया। विभाग के वरीय अधिकारियों ने निर्देश पर जामताड़ा एसडीपीओ आनंद ज्योति मिंज की अगुवाई में गठित एसआईटी में नौ पुलिस अधिकारियों के साथ पुलिस की तकनीकी शाखा को भी शामिल किया गया है। महकमे के वरीय पुलिस अधिकारियों की एसआईटी मामले के सभी आरोपित को जल्द गिरफ्तार करने के साथ ही मामले की रोजाना की प्रगति रिपोर्ट विभाग को अपडेट करने का निर्देश जारी किया है। कृषि उपज व पशुधन विपणन बिल पर चर्चा के लिए राज्यपाल ने बुलाया राजभवन। राज्यपाल रमेश बैस Jharkhand राज्य कृषि उपज और पशुधन विपणन विधेयक 2022 से संतुष्ट नहीं हैं। उन्होंने इस विधेयक पर चर्चा के लिए बुधवार को कृषि एवं पशुपालन मंत्री बादल और विभाग के सचिव अबू बकर सिद्दीकी को राजभवन बुलाया। राज्यपाल ने दोनों के साथ विधेयक पर विस्तार से चर्चा की। राज्यपाल ने कहा है कि ऐसे विधेयक बने जो जनहित में हो और लोगों की जेब पर अतिरिक्त भार न पड़े। एकलव्य स्कूलों में अड़तीस हजार शिक्षकों की होगी भर्ती। वित्तीय वर्ष 2023-24 का आम बजट सभी वर्गों का बजट है। बजट में क्षेत्रीय भाषा के पुस्तकालय तक खोलने की बात कही गई है। इससे जनजातीय छात्रों को पढ़ने में सहूलियत होगी। वहीं पंचायत व वार्ड स्तर पर नेशनल डिजिटल लाइब्रेरी स्थापित की जाएगी। Jharkhand के परिप्रेक्ष्य में एकलव्य मॉडल रेसिडेंशियल स्कूल में केंद्र सरकार अड़तीस हजार आठ सौ शिक्षकों की भर्ती करेगा। इसका सत्तर प्रतिशत फायदा Jharkhand को सीधा होगा। धन्यवाद।